नमस्कार, spn9news में आपका स्वागत है। इस वक्त की बड़ी खबर उत्तर प्रदेश से सामने आ रही है। उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी ने आरएलडी प्रमुख JayantChaudhary के साथ सीटों को लेकर बड़ा समझौता कर लिया है। जहां भारतीय जनता पार्टी ने 2 मार्च को दिल्ली BJP दफ्तर में लोकसभा प्रत्याशियों की लिस्ट जारी कर दी और लोकसभा प्रत्याशियों की लिस्ट जारी करते हुए कई सांसदों को मौका दिया गया तो कई सांसदों के टिकट भी काटे गए, तो वहीं कई नए चेहरों को भी शामिल किया गया। इस बीच में जहां भारतीय जनता पार्टी ने ये फैसला प्रत्याशियों की लिस्ट जारी करने का लिया, तो वहीं दूसरी तरफ उत्तर प्रदेश में आरएलडी के साथ सीटों को लेकर समझौता करने के बाद एनडीए को और भी ज्यादा मजबूत कर लिया। दरअसल आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश में लोकसभा चुनाव की रणनीति साफ हो चुकी है। भारतीय जनता पार्टी ने अपने उम्मीदवारों की सूची जारी कर दी है। ऐसे में पहली लिस्ट में यूपी की इक्यावन सीटों पर उम्मीदवारों के नाम जारी किए गए हैं। भाजपा ने पीएम नरेंद्र मोदी को एक बार फिर वाराणसी लोकसभा सीट से चुनावी मैदान में उतारा है। वहीं लखनऊ से एक बार फिर रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ताल ठोकते हुए नजर आएंगे। तो वहीं दूसरी तरफ भारतीय जनता पार्टी और राष्ट्रीय लोकदल के बीच गठबंधन का एक समझौता हो गया है। आपको बता दें कि आरएलडी अध्यक्ष JayantChaudhary ने भाजपा अध्यक्ष जेपी नड्डा और केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह से मुलाकात की। दोनों दलों के बीच गठबंधन का ऐलान होने के बाद अमित शाह ने JayantChaudhary का एनडीए में स्वागत किया। JayantChaudhary ने भी भाजपा के चार सौ पार वाले नारे को सफल बनाने में योगदान देने की बात कही। इतना ही नहीं, यहां पर यह भी तय होता हुआ नजर आया कि दो सीटें यहां पर आरएलडी प्रमुख JayantChaudhary को दी जाएंगी और ये दो सीटें बहुत प्रमुख मानी जा रही हैं, क्योंकि यहां पर JayantChaudhary की तरफ से बार-बार इन दो सीटों को लेकर चर्चाएं काफी तेज होती हुई नजर आई हैं। ये दो सीटें हैं बागपत और बिजनौर। बागपत और बिजनौर अब JayantChaudhary को दी जाएंगी। इन दो सीटों पर समझौता हो गया है और भारतीय जनता पार्टी की तरफ से यहाँ पर ऐलान जल्द किया जाएगा। और वहीं JayantChaudhary ने औपचारिक रूप से अब एनडीए में शामिल होने का फैसला ले लिया है।